काम करो ऐसे कि पहचान बन जाए, काम करो ऐसे कि पहचान बन जाए, चलो ऐसे कि निशान बन जाए। ऐ मेरे दोस्त, ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है। ऐ मेरे दोस्त, ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है। अगर दम है तो जियो ऐसे कि मिसाल बन जाए। आज हम लोग नाउन के टाइप्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं। चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग टाइप्स ऑफ नाउन के बारे में पढ़ेंगे। इसके पहले की क्लास में हमने कॉन्सेप्ट ऑफ नाउन को एक्सप्लेन किया है। आप लोग अगर इस वीडियो पर नए हैं तो आप लोग हमारी पहले वाली वीडियो देखिएगा, उससे ए वाला पार्ट आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आएगा। चलिए हम लोग आज काइंड्स ऑफ नाउन यानी कि टाइप्स ऑफ नाउन पढ़ने वाले हैं। तो नाउन को आज आज हम लोग नाउन के टाइप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। नाउन को हम लोग दो पार्ट में बांटेंगे। पहला पार्ट हमारा होगा काउंटेबल नाउन और दूसरा पार्ट हमारा होगा अनकाउंटेबल नाउन। ऐसे नाउन जिन्हें हम काउंट कर सकते हैं वे काउंटेबल नाउन कहलाते हैं, और ऐसे नाउन जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते हैं अनकाउंटेबल नाउन कहलाते हैं। इसकी हम डेफिनेशन लिख लेते हैं। The noun which can be counted is called countable noun as Ram, Mohan, Sohan, Ramayan, Gita, ETC. और अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है? ऐसा नाउन जिसे हम लोग काउंट नहीं कर सकते हैं अनकाउंटेबल नाउन कहलाते हैं। The noun which can not be counted is called Uncountable noun as copper, silver और जो भी हमारी सारी फीलिंग्स होती हैं, ऑल फीलिंग्स, ये सब अनकाउंटेबल noun कहलाते हैं। काउंटेबल noun को कितने पार्ट में बांटा गया है, इसके पार्ट को हम लोग देख लेते हैं। काउंटेबल noun को तीन पार्ट में क्लासीफाई किया गया है। इसका क्लासिफिकेशन तीन पार्ट में हुआ है। प्रॉपर noun, कॉमन noun और तीसरा हमारा है कलेक्टिव noun. अभी इन सारे टाइप्स के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी आप लोग टाइप को जान लीजिए। और यहाँ अनकाउंटेबल noun को दो पार्ट में क्लासीफाई किया गया है। अनकाउंटेबल noun में दो टाइप्स होते हैं, मटेरियल noun और इसमें दूसरा होता है एब्स्ट्रैक्ट noun. दूसरा होता है एब्स्ट्रैक्ट noun. आप लोग अगर नोट करना चाहते हो तो इसको नोट कर लीजिए। अब हम लोग इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, एक तरह का हमारे पास और noun होता है जो काउंटलेस noun होता है, यानी कि असंख्य अनगिनत, यानी कि ऐसे नाउन्स जिन्हें हम काउंट कर सकते हैं लेकिन काउंट करने की ज़रूरत नहीं होती है, वे काउंटलेस noun कहलाते हैं। इनके बारे में हम थोड़ा सा लास्ट में पढ़-, सबसे लास्ट में पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ noun के बारे में। प्रॉपर noun से हम लोग स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हम लोग एक चीज़ और जान लेते हैं कि जैसे जो noun होता है, noun को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। कुछ noun होते हैं जिनको हमें पहचानने में प्रॉब्लम होती है, उनको हम किस तरह से पहचान सकते हैं, उनके पहचानने का जो नियम है उस रूल को जान लेते हैं। कुछ की पॉइंट्स हैं noun को पहचानने का।
आप लोग नाउन को डेफिनेशन लगा करके पहचानिएगा। अगर आप लोगों को कोई समस्या आ रही हो, जैसे अभी आप लोग देखेंगे कि कुछ आपको एडजेक्टिव मिलेंगे, कुछ एडवर्ब मिलेंगे, जिनमें उनका कुछ एक नाउन का भी रूप होता है। जैसे अगर हमने हैप्पी की बात करी, हैप्पी एक एडजेक्टिव होता है, लेकिन हैप्पीनेस नाउन होता है। तो इस तरह के जो भी मिलेंगे आपको इनमें कन्फ्यूजन हो सकती है। इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए हम कुछ की पॉइंट्स को एक्सप्लेन करेंगे, कैसे कि हम नाउन को एक्सट्रैक्ट करें। चलिए, पहला हमारा होता है, अगर कोई वर्ड है और उस वर्ड के लास्ट में I T Y आ रहा है, क्या आ रहा है? I T Y. अगर कोई वर्ड है उसके लास्ट में I T Y आ रहा है, अगर कोई शब्द है और उसके लास्ट में I T Y आ रहा है तो वह, जैसे जैसे क्वांटिटी होता है, आप लोग क्वांटिटी लास्ट में I T Y आया, इससे आप लोग पहचान लीजिएगा कि नाउन है। क्वालिटी हो गया, क्वांटिटी, क्वालिटी, सिमिलैरिटी। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पे I T Y आ रहा है, यहाँ पे I T Y आ रहा है, सिंगुलैरिटी। ऐसे भी बहुत सारे वर्ड्स होंगे जिनके लास्ट में I T Y आता है, इन्हें देखते ही आप लोग पहचान लीजिएगा ये नाउन है। दूसरा रूल हमारा कहता है, अगर कोई वर्ड है और उसके लास्ट में टी I O N आता है, टी I O N आता है तो वह तो वह नाउन होता है। जैसे Location, location, action, position, subscription, reputation. यहां से आप लोग देखिए लास्ट में टी आई ओ एन आया, लास्ट में टी आई ओ एन आया, यहाँ पर भी वैसे ही है, यहाँ पर भी वैसे है, यहाँ पर भी वैसे है। यानी कि अगर कोई वर्ड है और उसके लास्ट में टी आई ओ एन आ रहा है तो वह अभी नाउन होता है। तीसरा, अगर कोई वर्ड है और उसके लास्ट में एन ई एस एस आता है तो वह भी नाउन होता है। जैसे हैप्पीनेस, जैसे हैप्पीनेस, ईगरनेस, कॉन्शियसनेस, ब्लाइंडनेस, विटनेस। इसमें कह रहा है कि अगर कोई वर्ड है और उसके लास्ट में एन ई एस आता है तो वह भी नाउन होता है। जैसे happiness, eagerness, consciousness, blindness, witness. और अगर कोई वर्ड है उसके अंत में आई टी वाई आता है, आई टी आई हो गया है। अगर कोई वर्ड है उसके अंत में, अंत में एस आई एस आता है, फोर नंबर, और उसके अंत में एस आई एस आता है तो भी वह नाउन होता है। जैसे जैसे फोटोसिंथेसिस, जैसे photosynthesis, basis, photosynthesis, basis, hypothesis, इस तरह से अगर कोई वर्ड है उसके लास्ट में S I S, S I S, S I S आ रहा है तो वह भी नाउन होता है। नेक्स्ट रूल हम सीखेंगे, अगर आप लोग नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट रूल, अगर कोई वर्ड वर्ड है और उसका अंत एम ई एन टी मेंट से हो रहा है तो भी वह नाउन होता है। जैसे जैसे गवर्नमेंट, प्लेसमेंट, जैसे government, placement, movement, moment, moment, improvement, improvement, encroachment, ETC. यहाँ से आप लोग देखिए, हमने कहा जैसे कि कोई वर्ड है और उसका लास्ट अक्षर उसका अंत एम ई एन टी से हो रहा है तो वह एक नाउन होता है। जैसे government, placement, government, placement, moment, movement, moment, improvement, encroachment, etcetera. Next, जैसे किसी पर्सन के पोसेशन के बारे, किसी, अ, पर्सन के पैशन के बारे में, जैसे कोई पर्सन है के पैशन के बारे में, ठीक है, जैसे अगर लास्ट वर्ड ई आर या ओ आर है, अगर लास्ट वर्ड ई आर है या ओ आर है तो भी वह नाउन होता है। जैसे डॉक्टर, एक्टर, इंजीनियर। यहाँ से आप लोग देखिए और, ओ आर और ई आर। अभी हमारे पास एक रूल और है, अगर कोई वर्ड है उसका अंत एन ई डबल एस से हो रहा है, उसका लास्ट लेटर अगर एन ई एस है, शायद हमने इसको एक्सप्लेन कर दिया है। चलिए अब हम लोग इसके नेक्स्ट टाइप के बारे में सीखते हैं, आप लोग इसको नोट कर लीजिए। चलिए अब हम लोग नाउन के, अ, टाइप्स के बारे में स्टडी करते हैं। अब तक हमने सीखा कि अगर नाउन दिया है तो उसको हम कैसे पहचानेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग सीखेंगे प्रॉपर नाउन के बारे में। Proper noun, the noun which denotes a proper person, The noun which denotes a proper person, thing and place is called proper noun. हमने क्या कहा? ऐसा नाउन जो प्रॉपर पर्सन, थिंग और प्लेस को डिनोट करता है वो प्रॉपर नाउन कहलाता है। एग्जाम्पल इसका हम देख लेते हैं। प्रॉपर पर्सन, जैसे कोई व्यक्ति है और उसका कोई नाम है या फिर कोई दूसरी चीज़ है और उसका कोई प्रॉपर नेम है तो प्रॉपर noun होता है। जैसे प्रॉपर पर्सन में कोई व्यक्ति है और उसका प्रॉपर नेम है, जैसे हमने राम लिया, श्याम, कोई लड़का उसका नाम गुलाब, या फिर कोई दूसरा नाम है रवि। इस तरह से अगर कोई व्यक्ति है उसका प्रॉपर नेम है तो प्रॉपर noun होता है। थिंग को देख लेते हैं, प्रॉपर थिंग, कोई प्रॉपर थिंग है, जैसे कोई भी प्रॉपर थिंग है, रामायण, गीता, बाइबल, ईटीसी। अगर कोई प्रॉपर प्लेस है, कोई प्लेस है और उसका कोई प्रॉपर नेम है, कोई प्लेस है और उसका कोई प्रॉपर नेम है, जैसे हमने किसी प्लेस का नाम लिया, प्लेस का नाम जैसे हमने सुल्तानपुर कहा, एक सिटी है और सिटी का प्रॉपर नाम प्रॉपर प्लेस, ठीक है। कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, ETC। अगर कोई व्यक्ति है उसका नाम है तो प्रॉपर noun होता है, कोई वस्तु है उसका प्रॉपर नाम है तो कॉमन noun होता है, कोई प्लेस है, कोई स्थान है और उसका कोई नेम है तो भी प्रॉपर noun होता है। चलिए हम लोग अब कॉमन noun के बारे में सीखते हैं। The noun which denotes a common person, place and thing is called common noun. Is called common noun. Common person, common place और कॉमन थिंग का जो नाम होता है वो कॉमन noun कहलाता है। Common person, common place, common thing. जैसे man, woman, girl, students. Common place में सिटी, कोई विलेज हो गया, कोई कॉलेज हो गया या फिर कोई दूसरी चीज। थिंग में बुक, टेबल, ईटीसी। ठीक है, तो आप लोग इस डेफिनेशन को पढ़ लीजिए। बच्चों को अक्सर कंफ्यूजन रहता है कॉमन noun और प्रॉपर noun में। ठीक है, कॉमन noun और प्रॉपर noun के बीच डिफरेंस क्या होता है, इस चीज को हम यहीं पर समझ लेते हैं।
Between common noun and proper noun. ठीक है, अब यहां पर इस तरफ हम कुछ कॉमन noun के नेम लिखेंगे, इस तरफ हम प्रॉपर noun लिखेंगे। कॉमन noun के अंतर्गत मैन, जैसे कोई मैन है, ए सारे मैन की जाति को शो कर रहा है, यानी कि मैन शब्द पूरे वर्ल्ड के मैन के बारे में बता रहा है, मैन को बता रहा है। तो मैन क्या है? एक कॉमन noun है। लेकिन समझिए, जैसे ये बहुत सारे लोग हैं, ये बहुत सारे लोग हैं, ये सब मैन हैं, ये सब मैन हैं, लेकिन अगर हम इन व्यक्तियों को नाम दे दें, क्या दे दें? नाम। जैसे हमने नाम दिया इसको राम, मोहन, सोहन, राकेश, श्याम, ये सारे जो मैन थे, ये सारे जो मैन थे, जब तक इनका कोई प्रॉपर नाम नहीं था तब तक ये लोग मैन थे, ये लोग कॉमन noun थे। हमने जैसे ही इनका नामकरण किया, जैसे ही इनको नाम दिया, अब राम कहने पर केवल पर्टिकुलर बंदा राम ही आएगा, यानी कि इसकी प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन हो गई। तो मैन तो एक कॉमन noun हो गया, लेकिन अगर हम इन लड़कों के नाम लिख दें, इन व्यक्तियों के नाम लिख दें, तो ए प्रॉपर noun हो जाएंगे। जैसे हमने नाम लिखा राम, मोहन, श्याम, राम, मोहन, श्याम, सोहन, राकेश, ईटीसी, यानी कि व्यक्तियों के अंदर जितने भी नाम आते हैं, व्यक्तियों के नेम, वो प्रॉपर noun के अंतर्गत जाएंगे। वुमेन हो गया, समझिए ये बहुत सारी वुमेन है, ये बहुत सारी वुमेन है, अगर हमने इनको प्रॉपर नाम दे दिया वुमेन को, तो ये सारे वुमेन हैं, इनसे किसी महिला के बारे में पता नहीं चल रहा है, किसी वुमेन के बारे में पता नहीं चल रहा है प्रॉपर। अगर हम इनको नाम दे दें, इनको अगर हम नाम दे दें, ये प्रॉपर नाउन बन जाएंगे, ठीक है। तो हमने लिखा वुमेन, अब इनको हमने प्रॉपर नाम देना स्टार्ट किया। इनको हमने नाम दिया श्यामा, इनको हमने नाम दिया रीमा, इनको स्नेहा, इसी तरह से इनको हमने नाम दिया काली, इनको गीता। इस तरह से आपने देखा, जब तक इनके पास कोई प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन नहीं था, ये लोग कॉमन नाउन थे। लेकिन जैसे ही हमने नाम दिया तो इसका, इनका पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन हो गया, वैसे भी इनका, इनका, तो ये लोग प्रॉपर नाउन हो गए। कैसे नाउन हो गए? प्रॉपर नाउन। यानी कि जो वुमेन है वो एक कॉमन नाउन है, लेकिन वुमेन के अंदर अगर हम वुमेन के नेम लिख दें तो ये प्रॉपर नाउन हो जाते हैं। जैसे हमने नाम लिखा था स्नेहा, रीमा, श्यामा, ईटीसी। जितने भी वुमेन के अंदर महिलाएं आ रही हैं वे क्या हैं, यहाँ पे हमने पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन दिया तो यहाँ से ये लोग प्रॉपर नाउन हो गए, और जो महिलाएं हैं वो कॉमन नाउन के अंतर्गत, ठीक है। आप, आप लोग समझ गए होंगे इस बात को। जैसे स्टूडेंट्स हैं, समझ लो स्टूडेंट, समझिए ये बहुत सारे स्टूडेंट हैं, ये बहुत सारे स्टूडेंट हैं, अभी ये सारे स्टूडेंट ही हैं। तो अगर हम कहें स्टूडेंट्स कम here तो सारे स्टूडेंट चले आएंगे। लेकिन अब हम इसको, इनको नाम दे दें, अगर, अगर हम इसको नाम दे दें अर्जुन, रवि, राहुल, अंकित, तो अब ये प्रॉपर नाउन हो गए हैं, क्योंकि हमने इनको नाम दिया, ये प्रॉपर नाउन हो गया, सारे प्रॉपर नाउन हो जा रहे हैं। ऐसे कॉमन नाउन को अगर हम प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन दे देते हैं तो प्रॉपर नाउन बन जाते हैं। तो यहाँ से स्टूडेंट थे, यहाँ से स्टूडेंट थे, लेकिन जैसे ही हमने इनको नाम दिया प्रॉपर हो गया, अब तो अब ये प्रॉपर नाउन के अंतर्गत चला जाएगा। अर्जुन, रवि, राहुल, अंकित, ठीक है। इसी तरह से अब जैसे टीचर हैं, जैसे टीचर हैं, इसी तरह से टीचर भी बहुत सारे हमारे पास टीचर होंगे, लेकिन अगर उन टीचरों में से एक एक को हम क्लब करना चाहें और सबका नाम दे दें, सबको नाम दे दें, सबका पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन हो जाए, तो हम उनके बीच से जिसको बुलाएंगे वही आएंगे। तो इस तरह से वे भी प्रॉपर नाउन हो जाएंगे। जैसे कुछ टीचरों के नाम लिख लेते हैं हम, द्रोणाचार्य, विश्वामित्र, वशिष्ठ, ईटीसी। ये भी टीचर हैं। तो अब तक जो टीचर थे जितने इस कैटेगरी में आ रहे थे सब लोग कॉमन नाउन थे, लेकिन जब हमने, अ, सभी टीचरों का एक पर्टिकुलर आइडेंटिफिकेशन दिया सभी लोगों को, सबका एक प्रॉपर नेम हो गया यहाँ पर, तो ये लोग कौन से नाउन हो गए, प्रॉपर नाउन। अब जैसे कोई स्कूल है, कोई स्कूल है, अब स्कूल शब्द कहने से आप लोगों के दिमाग में पूरे स्कूल के नाम बन गए होंगे, सारे स्कूल छप गए होंगे। तो एक कॉमन नाउन है, क्योंकि स्कूल शब्द कहने से आप लोगों के दिमाग में कोई भी प्रॉपर स्कूल नहीं आ रहा है, लेकिन जैसे ही हमने किसी स्कूल का नाम दिया तुरंत आपके दिमाग में वही स्कूल बनेगा। इस तरह से वो प्रॉपर नाउन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे स्कूल है, अब प्रॉपर में कैसे हो सकता है, जैसे हमने नाम लिया P R I C, S S I C और एस एम एस एस, यानी कि जैसे ही हमने स्कूल शब्द कहा तो आपके दिमाग में सारे स्कूल बन गए होंगे, लेकिन जब हमने इनको प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन दिया तो ये कौन से नाउन हो गए, प्रॉपर नाउन हो गया। अब जैसे कुछ गेम ले लें, गेम क्या होता है, एक कॉमन नाउन है, क्योंकि गेम कहने से आपके दिमाग में किसी गेम के बारे में जा-, किसी गेम के बारे में नहीं आ रहा, लेकिन प्रॉपर नाम दे देने पर जैसे क्रिकेट हो गया, ये प्रॉपर नाउन हो गया, हॉकी हो गया, फुटबॉल, ये सारे अब तक कॉमन नाउन थे, लेकिन नाम दे देने पर ये लोग प्रॉपर नाउन हो गए। मैं ये आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा, आप लोगों की समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग नाउन के नेक्स्ट टाइप को समझते हैं। नेक्स्ट टाइप है कलेक्टिव नाउन। ठीक है, आप लोग इसको अगर लिखना चाहें तो लिख लें। अब हम पढ़ेंगे कलेक्टिव नाउन।
यहाँ से मैं आप लोगों को एक बात और समझा दूं कि अब तक आप लोग देखें यहाँ पे कि जितने भी नाउन थे, जितने भी जीवित प्राणी होते हैं, वे एक समुदाय में रहना पसंद करते हैं। तो इनका जो समुदाय होता है, इनका जो कलेक्शन होता है, ये लोग जहाँ पर रहते हैं वही कलेक्टिव नाउन बन जाता है। अभी यहाँ से देखिए प्रॉपर नाउन सभी हैं, कोई भी नाउन हो प्रॉपर नाउन है, लेकिन जैसे ही ये लोग साथ में रहना शुरू कर दिए, समझ लीजिए साथ रहना शुरू किए तो एक कलेक्शन बन गया। ये लोग साथ में रहना स्टार्ट किए, इन लोगों का एक ग्रुप बन गया, एक कलेक्शन बन गया। ये लोग साथ में रहना स्टार्ट किए तो इनका भी एक ग्रुप कलेक्शन बन गया। ऐसे ही एक स्कूल का ग्रुप हो जाएगा, एक क्रिकेट का ग्रुप हो जाएगा और एक टीचरों का एक ग्रुप हो जाएगा। इस तरह से ग्रुप में जाने लगे। तो जैसे ही ये लोग ग्रुप में रहना स्टार्ट कर देते हैं वो एक कलेक्टिव नाउन हो जाते हैं। ठीक है, चलिए हम इसको डिफाइन करते हैं। Collective noun. The noun which denotes a the noun which denotes a group of person or other or other creature and collection of things, creature and collection of things is called collective noun. तो हम लोग कलेक्टिव नाउन के एग्जाम्पल को यहाँ से समझ लेते हैं। तो ग्रुप ऑफ पर्सन में किस किस तरह के ग्रुप हो सकते हैं। जैसे हमने कहा अ क्रू ऑफ सेलर्स। अब जैसे हमने क्या कहा, इससे पहले हमने कहा था कि जो कलेक्टिव नाउन होता है, कलेक्टिव नाउन जो भी चीज़ें होती हैं उनका एक कलेक्शन होता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, उस, उसका एक कलेक्शन होता है, कलेक्टिव नाउन होता है। तो ग्रुप ऑफ पर्सन में हम ले, देख लेते हैं और कलेक्टिव नाउन के एग्जाम्पल को। A crew of sailor, A crew of sailors, a crew of sailor, a team of player और team of players, a class of students, a class of students, a gang of robber. इस तरह से बहुत सारे कलेक्टिव noun हैं, आप लोग कलेक्टिव noun को याद कर लीजिएगा। अब कलेक्शन ऑफ थिंग्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं एग्जाम्पल के रूप में। कलेक्शन ऑफ थिंग्स के अंदर क्या हो सकता है? कलेक्शन ऑफ थिंग्स, ठीक है। अब fleet of ships, a fleet, a fleet of ships, a bunch of flowers, a bunch of flowers, a library of books, a library of books. यानी कि चाहे कोई भी चीज़ है, अगर इनका कलेक्शन है तो एक कलेक्टिव noun होता है। आप लोग बेहतर तरीके से इसको समझ गए होंगे। अब इससे आगे की क्लास को हम कल कंटिन्यू करेंगे, उसमें हम लोग इससे आगे की क्लास को पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।